Hi friends, it's M J here. तो स्वागत है आपका एक और ब्रांड न्यू वीडियो में। इस वीडियो में आपसे बेहद ही मज़ेदार और Rochak sawal पूछे जाएंगे। शुरू करते हैं। पहला सवाल है, फलों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? ज़्यादा समय के लिए आप वीडियो को पॉज कर लीजिएगा, हर आंसर आपको कमेंट करके बताना है। सही जवाब है पोमोलॉजी। दूसरा सवाल है, ऐसा कौन सा फल है जो कच्चे में मीठा लगता है और पकने के बाद कड़वा या खट्टा लगता है? सही जवाब है पाइनएप्पल, हिंदी में बोलते हैं अनानास। तीसरा सवाल है, इंटरेस्टिंग है, टमाटर फल है या सब्जी? कई लोग कंफ्यूज रहते हैं, कई लोग मानते हैं कि टमाटर एक सब्जी है, लेकिन वैज्ञानिक के अनुसार देखें तो टमाटर निश्चित रूप से एक फल है, क्योंकि वनस्पति विज्ञान में फल उसे ही माना जाता है जो पुष्प के अंडाशय से पैदा होता है। ध्यान से पढ़िएगा, फल में बीज होते हैं और टमाटर इस परिभाषा पर खरा उतरता है, इसलिए टमाटर एक फल ही है। वीडियो को लाइक ज़रूर से कर दीजिए और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। चौथा सवाल है, फलों की रानी किस फल को कहा जाता है? Interesting question. सही जवाब है लीची को फलों की रानी कहा जाता है। पांचवा और आखिरी सवाल है, ऐसा कौन सा फल है जो एक दिन में ही पककर तैयार हो जाता है? सही जवाब है चीकू एक ऐसा फल है जो जब तक पेड़ पर लगा रहता है तब तक वह कच्चा रहता है, लेकिन पेड़ से निकाल देने के बाद कुछ ही घंटे में वह पककर तैयार हो जाता है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको सवाल जवाब पसंद आए हैं। वीडियो को लाइक ज़रूर से कर दीजिए। जल्दी मिलते हैं अगले वीडियो में। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। धन्यवाद।